hello students, आज हम लोग gravitational potential energy के बारे में पढ़ेंगे कि ड्यू टू द ग्रेविटी या फिर बोल सकते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण अगर अर्थ के ऊपर में कोई ऑब्जेक्ट है तो उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का due to the force of the gravitational force, ठीक है, हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण उस पे जो उसको खींचेगा तो उस पर कितनी potential energy है पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसा बोल सकते हैं कि एक पॉइंट पे ऐसे ऑब्जेक्ट मैंने रख दिया, समझ लीजिए कि ये मार्कर है, मैंने इसको रख दिया, तो जब मैं इसको छोड़ूँगा तो ये नीचे आ जाएगा, तो यहाँ से यहाँ जो आ रहा है तो यहाँ पास में इसका potential energy कितना था, और जब इसको छोड़ा और यहाँ आया तो यहाँ पास में इसका potential energy कितना है। या फिर हम इसको ऐसा बोल सकते हैं कि मैंने इसको ऐसे रखा है तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इसका जो पोटेंशियल है, potential energy नहीं ना, सिर्फ जो पोटेंशियल है वो कितना है, ठीक है। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे और इसके ऊपर एक numerical भी हम लोग सॉल्व करके देखेंगे, क्योंकि बिना numerical के जो डेरिवेशन है उसका कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि अगर हमारे पास में कोई एग्जाम्पल होगा तब ना मज़ा आएगा कि ये डेरिवेशन कैसे कहाँ पास में यूटिलाइज हो रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को और समझने की कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए ये हमारा अर्थ है, अर्थ का ये हमारा सेंटर है और this is our distance r, r is a radius of our earth, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पास में हमारा कोई ऑब्जेक्ट है जो एक इन्फिनिटी पोजीशन पे है और ये इन्फिनिटी पोजीशन से इस पी पॉइंट तक आ रहा है, ठीक है। पी पॉइंट से अर्थ का जो डिस्टेंस, यहाँ से अर्थ से जो डिस्टेंस लेंगे उसे आप स्मॉल are ले सकते हैं, इसको आप ऐसे ज्वाइन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो डिस्टेंस लिया जाएगा उसको याद रखिएगा हमेशा अर्थ के सेंटर से ही लेना है, उसके सरफेस से नहीं लेना है। बहुत लोग इस पे गलती करते हैं, ठीक है, ठीक है। अब हमको निकालना है वर्क डन। सबसे पहले वर्क डन ही हमारा potential energy के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। देखिएगा कैसे है अभी। अभी मान लीजिए इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस हाइट पे इसकी कुछ potential energy है, ठीक है। अब हमें potential energy का फॉर्मूला बनाना है, तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये यहाँ से इस पी, पी पर्टिकुलर पॉइंट तक आया, किसके कारण आया होगा? अर्थ की ग्रेविटी फील्ड के कारण आया होगा। तो जब ये यहाँ से यहाँ आया तो किसने फोर्स लगाया? अर्थ ने इस पे फोर्स लगाया, इस पे कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ होगा। मान लीजिए कि वो डिस्प्लेसमेंट यहाँ से यहाँ तक का कुछ भी ले सकते हैं, तो उसके लिए मैं दो पॉइंट बना लेता हूँ। मान लीजिए कहीं पास में भी आप बना सकते हैं इस पॉइंट को, ये ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, इसका जो डिस्प्लेसमेंट है उसे आप डी एक्स मान लीजिएगा। ए पॉइंट से यहाँ का जो डिस्टेंस है उसे आप एक्स मान लीजिएगा। ये जो दो पॉइंट लिया जा रहा है ये सिर्फ और सिर्फ डेरिवेशन के बनाने के लिए ही लिया जा रहा है, ठीक है। बाद में हम जब लिमिट पुट करेंगे तो लिमिट हम लोग इन्फिनिटी से यहाँ तक का लेंगे, ओके है, ठीक है। तो चलिए डेरिवेशन को समझते हैं। तो जो वर्क डन हो रहा है, स्मॉल वर्क डन, देखिए मान लीजिए कि ए से बी तक का डिस्प्लेसमेंट हुआ है, इन्फिनिटी से आर के जगह ए से बी तक का ले लीजिएगा आप, ठीक है।
तो ए से जब बी तक हुआ है हमारा, ठीक है, तो देखिए क्या होगा, फोर्स लगा होगा इसके कारण और डिस्प्लेसमेंट हुआ है dx, तो force into displacement is our small work done. Force कौन लगा रहा है, अर्थ लगा रहा है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स तो बने गए। फॉर्मूला क्या होता है, G M M distance x square dot d x, और ये हो गया हमारा स्मॉल वर्क डन, ठीक है। तो कंप्लीट वर्क डन के लिए क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन कर दीजिए। इंटीग्रेशन करते टाइम पे क्या करना पड़ेगा, लिमिट पुट करना पड़ेगा। लिमिट पुट करते टाइम यहां से यहां तक का लिमिट पुट करने की जगह इन्फिनिटी से आर का पुट कर दीजिए, हमारा काम हो जाएगा। तो आर से इन्फिनिटी से आर तक, जहां से निकल रहे हैं उसे नीचे और जहां पास जाना है वो आर वहां तक, ठीक है। नीचे से ऊपर लिया जाता है हमेशा लिमिट को। अब इसमें जो कांस्टेंट टर्म है उसे आप बाहर निकाल लीजिए, तो जी कांस्टेंट है, एम कांस्टेंट है, mass of the object constant है, integration limit infinity to R one upon x square d x, one upon x square d x, ठीक है। जिसको इंटीग्रेशन नहीं आता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ कि इसको कैसे करना है। वन अपॉन एक्स स्क्वायर को कैसे लिख सकते हैं, वन अपॉन एक्स स्क्वायर को x to the power minus two लिखा जा सकता है, ठीक है। इंटीग्रेशन में क्या करना है, this is our N, formula होता है one upon integration of x of d x का x to the power n plus one upon n plus one, यही होता है, ठीक है। तो माइनस टू, माइनस टू के माइनस टू अगर पावर में है तो क्या लिखा जाएगा, x minus two plus one minus two plus one आएगा answer x to the power minus one और इसका आएगा माइनस वन, यही आएगा, ठीक है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं minus x to the power minus one लिख सकते हैं, ठीक है। तो x to the power minus two of d x की जगह इसको पुट कर देता हूं मैं, कर दीजिए, चलिए जी एम एम, ठीक है। इसके जगह मैं क्या लिख सकता हूं, minus x to the power minus one, limit होगा infinity to R, G M M, ये माइनस को आप बाहर निकाल लीजिएगा, x to the power minus one को क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन एक्स लिख सकता हूँ, और लिमिट पुट कर दीजिएगा आर इन्फिनिटी टू आर, ठीक है। माइनस जी एम एम ये आएगा वन अपॉन सबसे पहले ऊपर वाला फिर उसके बाद नीचे वाला, तो वन अपॉन इन्फिनिटी होता है जीरो, तो इसका वैल्यू आएगा minus G M M upon R. This is our total work done, यहां से पी पॉइंट तक का वर्क डन, ठीक है। देखिए ये आंसर जो है आपका माइनस में आ रहा है, इस माइनस का मतलब ये है कि जो आपकी potential energy है वो कम होती जा रही है। जितना ज्यादा हाइट उतना ज्यादा potential energy होगा उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के पास में, ठीक है। तो देखिए हाइट कम मतलब कि आपका जो potential energy है वो कम होते हुए जा रहा है, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपका ऑब्जेक्ट कहीं पास में पी पॉइंट पे ही मान लीजिए कि पहुंच गया है, ठीक है।
और इसका डिस्टेंस जो लिया गया था वो आर लिया गया था। तो हम ऐसा करते हैं कि दो पॉइंट बनाते हैं, एक ए और बी पॉइंट का ही यूज कर लेते हैं मान लीजिए, ठीक है। इसका यहाँ से जो डिस्टेंस है उसे आप आर वन मान लीजिएगा और ए का जो डिस्टेंस है उसे आप आर टू मान लीजिएगा, ठीक है। हमने क्या किया कि जो पी पॉइंट पे आया है उठा के बी पे रख दिया और बी से इसको धकेल रहे हैं, ठीक है। कोई से भी फोर्स से इसको हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ ढकेल रहे हैं। तो जिस अब यहाँ से यहाँ ढकेलेंगे तो इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है अभी भी, हम जो फोर्स लगा रहे हैं उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ये ग्रेविटेशनल फोर्स इसको अभी भी खींचेगा, ठीक है, बट ये दूर जा रहा है, ठीक है, दूर जा रहा है तो जितना ऊपर इसको लेके जाएंगे उतना ज्यादा इस पे potential energy बढ़ेगा। तो अगर यहां से इसको ऊपर लेके जाएंगे तो हमारा क्या होगा, potential energy बढ़ेगा। तो बढ़ेगा तो क्या होगा, ये जो वैल्यू है ये पॉजिटिव वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। लिमिट को जस्ट थोड़ा सा चेंज कर दीजिएगा, देखिए किस टाइप से चेंज किया जाता है, ओमेगा, ठीक है। अब देखिए ये माइनस है हमारा, इसको वैसे ही रहने दीजिएगा तो वो बाद में आपको दिख जाएगा। ओमेगा, ये सॉरी वर्क डन है माइनस जी एम एम और इसकी वैल्यू आएगी वन अपॉन एक्स। इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। लिमिट जो पुट कर रहे हैं कहां से ले जाना है, आर वन से लेके जाना है, कहां तक लेके जाना है, are to तक लेके जाना है, ठीक है। तो दिस इज आर वन और दिस इज आर टू, ऐसी है, आर वन से लेके are to तक लेके जा रहे हैं, ठीक है। माइनस जी एम एम, तो वैल्यू पुट करेंगे वन अपॉन आर टू और ये आएगा आर वन, ठीक है। इसको रिवर्स करेंगे तो इसमें से एक माइनस निकलेगा जो इस माइनस को कैंसिल कर देगा और आंसर आएगा G M M one upon R one, one upon R two. देखिए जो वैल्यू आई है वो पॉजिटिव आई है। पॉजिटिव इसलिए आया है कि जो ऑब्जेक्ट है उसे हम ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं, मतलब potential energy को इंक्रीज कर रहे हैं। जब इंक्रीज करेंगे तो पॉजिटिव है, जब ये नीचे आएगा तो माइनस हो जाएगा, मतलब potential energy हमारा डिक्रीज होता हुआ जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस जो सिंबल है ये अब आपको समझ में आ गया होगा। यही वर्क डन को हम चेंज इन potential energy भी बोलते हैं। तो चेंज इन potential energy जो है G M M upon R, ये potential energy चेंज इन जो potential energy हमको मिल रहा है, ये potential energy जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की तरफ आएगा तो वाला वैल्यू लिया जाएगा, अगर यहां से ऊपर लेके जाएंगे तो ये वाला वैल्यू लिया जाएगा। इसको आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब एक फेमस इक्वेशन है potential energy का, कौन सा फेमस इक्वेशन है potential energy का?
M G H. ये फॉर्मूला तो आपने देखा ही होगा, नाइन्थ से पढ़ते हुए आ रहे हैं। अब इसी फॉर्मूले को हमको लेके आना है ड्यू टू दिस फॉर्मूला। तो कैसे लेके आएंगे देखिए, तो मान लीजिए कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इस पोजीशन पे रख दिया गया है, जिससे हाइट जो है हमारी कितनी मिलेगी, आर मिलेगी। अब आप कोई सा भी एक पॉइंट ले लीजिए, ठीक है, मान लीजिए कि पी पॉइंट है, ठीक है, मैं अलग-अलग रूप से बता रहा हूँ चीज़ों को, ठीक है, तो इस पूरे इक्वेशन को अलग-अलग ही लीजिएगा, जिस पॉइंट पे जो बताया जा रहा हूँ उसी को आप उसको, अ, डायग्राम को उसको वहां लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को आप आर ले लीजिएगा। अब ऑब्जेक्ट को यहाँ से उठा के पी पॉइंट पर रख दिए हैं मान लीजिए, और उसका हाइट को आप एच ले लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। तो जो हमारा जो लिमिट है वो कैसे चेंज हो जाएगा और जो डिस्टेंस है वो कैसे चेंज हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पास में आपको क्या करना है, R one equal to capital R रख दीजिएगा, ठीक है, ये इसके जगह में आर को रख दीजिएगा, एंड अब यहां से उठा के यहां लेके गए हैं तो are to को आर प्लस एच, मतलब यहां से बाद ये हाइट, ठीक है, आप इसको ऐसे रख दीजिएगा, ठीक है, ठीक। अब इसको ये वैल्यू को यहां पुट कर दीजिए, तो जो वर्क डन बोलिए या फिर चेंज इन potential energy बोलिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। G capital M small m one upon R minus one upon R plus H, this is our formula, ठीक है। करना क्या है इसमें, यहां से ऑब्जेक्ट उठा के ऊपर लेके जाना है, तो जो potential energy में जो चेंज है, या फिर बोल सकते हो आप कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इसकी जो potential energy है वो कितनी है। तो नॉर्मली हम लोग क्या बोलते हैं, यहां से यहां तक का जो हाइट, तो एच ले लेंगे, उसके बाद में क्या आएगा, हाइट के बाद लेंगे यहां पर इसका मास, और ये इसको खींच रहा है इसके लिए हम इसको लेंगे g, g is the gravity, ठीक है, acceleration due to the gravity, उसी फॉर्मूले को लेके आना है। देखिए कैसे लेके आएंगे। अब इसमें, इसमें से आर को आप बाहर निकाल लीजिए, तो आर बाहर निकालेंगे तो इसके पास कुछ नहीं बचा, मतलब वन, इसके पास आर था नहीं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ऊपर में एक आर इसको दे देंगे, ठीक है। तो अगर मैं आर को अंदर लेके जाऊं तो ये आर आर कैंसिल हो जाए और फिर से इसी पोजीशन पे वो आ जाए, ओके है, ठीक। अब इसको थोड़ा सा आप सम, थोड़ा सा समझिएगा, R upon R plus H, इसको समझिएगा, R upon R plus H को मैं क्या ऐसा लिख सकता हूं, one upon H plus R upon R ऐसा लिख सकता हूं। जस्ट इसको थोड़ा डेरिवेशन में काम आता है, इसके लिए इसको ऐसा किया जा रहा है। अगर इसको आप फिर से रिवर्स करेंगे तो ये आर ऊपर चला जाएगा और ये आर प्लस एच फिर से आ जाएगा, ठीक है। तो one upon R plus H upon R ऐसा लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है, तो इसको आप लिख लीजिए। तो इसको कैसे लिखा जाएगा, one upon R upon this, ठीक है, ठीक है। अब देखिए इसको इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा G M M upon R one, ये माइनस है सॉरी, और देखिए one upon R R one और एच अपॉन आर, ठीक है। अब इसको ऊपर लेके जाएंगे G M M one minus, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये बनेगा one plus H upon R के पावर में माइनस वन, और ये काम खत्म। ओके है, ठीक। Due to the binomial theorem, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो उसमें बाइनोमियल के थ्योरम के हिसाब से ये जो पावर है इसको हम अंदर ले सकते हैं। बाइनोमियल का इक्वेशन तो काफ़ी बड़ा होता है, पर पावर बहुत ज़्यादा हाई होने के कारण और ये माइनस है तो जो उसकी वैल्यू है वो काफ़ी छोटी हो जाती है, तो इसीलिए हम लोग सिर्फ एक ही फॉर्म लेंगे। तो एक फॉर्म लेने के कारण जो हमारा इक्वेशन है वो क्या बन जाएगा, तो उसके लिए मैं थोड़ा जगह बना लेता हूँ। तो जो हमारा इक्वेशन बन के आएगा वो बन के आएगा G M M upon R one minus, इसके लिए लेंगे ना, ये अंदर आएगा, minus one minus H upon R, ये ब्रैकेट में और ये कंप्लीट ब्रैकेट, ठीक है, ठीक है। अब इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो ये आएगा G M M upon R one minus one minus minus plus H upon R, ये वन और ये माइनस वन कैंसिल, आएगा G M M upon R और ये बचेगा एच अपॉन आर. फॉर्मूला आएगा G M M H upon R square, ये कैपिटल एम है, ये स्मॉल एम है, ठीक है, ठीक है, ठीक। अब देखिए इसमें जो कुछ वैल्यूज को हम जोड़ेंगे तो G इक्वल टू होता है G capital M upon R square, तो इस वैल्यू को आप G कर सकते हैं, तो इसकी जगह आप G रख दीजिएगा, M तो है ही और ये H और ये potential energy, change in potential energy बोलिए, तो फॉर्मूला बनेगा M G H, this is our formula, ठीक है। फेमस इक्वेशन जो हमारा एम जी एच का जो यूज करते हैं, हमारा potential energy का फॉर्मूला आ चुका है बहुत ही सिंपल तरीके से, ठीक है, ठीक। अब देखिए, अब मैं बोल रहा था कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर मुझे पोटेंशियल को निकालना है, मान लीजिए कि मैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पोटेंशियल को निकालना चाहता हूँ, ठीक है, तो जो पोटेंशियल निकालना चाहता हूँ तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो मेरी पोटेंशियल है वो कितनी आएगी, तो पोटेंशियल के लिए जो फॉर्मूला है उसको समझिएगा, बहुत ही छोटा सा फॉर्मूला है, मैं आपको यहाँ करके दिखाता हूँ। तो पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है वर्क डन अपॉन मास, तो कितना वर्क डन हो रहा है उस पर्टिकुलर मास पे, ठीक है। तो देखिए वर्क डन जो हमारा यहां से यहां तक का वो कितना निकल के आया था, minus G M M upon R, और ये आएगा एम, ये एम और एम कैंसिल, तो जो पोटेंशियल का फॉर्मूला हमारे पास बन के आएगा वो आएगा G capital M upon R, और इसको हम वी से डिनोट करते हैं, तो this is our potential, ठीक है। ये पोटेंशियल काफी काम का चीज है हमारे पास में, मतलब किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे हम पोटेंशियल बता सकते हैं कि ड्यू टू दिस। अब समझ लीजिए कि पोटेंशियल कैसे पता चलेंगे कि किसके पास कितना पोटेंशियल है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ रख दूं तो उसका पोटेंशियल हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि उस ऑब्जेक्ट के पास में कितना पोटेंशियल है, ठीक है। तो डिस्टेंस आएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स आएगा कांस्टेंट वाला, और मास आएगा। कौन सा मास आएगा? इस अर्थ के मास, ठीक है। अर्थ का मास के कारण उस पर पोटेंशियल बन रहा होगा कुछ ना कुछ तो, ठीक है। Potential energy अलग है, याद रखिएगा। और potential energy को क्या लेते हैं हम? Potential energy का मतलब कि जो चेंज आ रहा है, जो पोटेंशियल में चेंज आ रहा है वो हम potential energy के फॉर्म में लिया जाता है, ठीक है। देखिए अगर ऑब्जेक्ट को यहां से यहां उठा के रखूंगा तभी उस पर पोटेंशियल आ रहा है। मतलब ऑब्जेक्ट देखिए अगर सरफेस पे रखा हूं तो इस पे अभी पोटेंशियल है। Potential energy कैसे आएगा? हम इसको एनर्जी दे रहे हैं तभी तो इस पे एनर्जी आएगा ना। Energy never be created, never be destroyed, it only transfer. तो ये यहाँ था, मेरे पास में कुछ एनर्जी थी, मैंने उठा के यहाँ से इसे रख दिया, तो यहाँ से यहाँ आया, मतलब इस पे कुछ वर्क डन हुआ। जो वर्क डन हो रहा है उसके कारण इस पे potential energy इंक्रीज हो जा रहा है, इसकी हाइट आ रही है इसलिए इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। धक्का दूंगा तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ potential energy है, छोड़ा तो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पास में आ जाएगा। तो इस पॉइंट पे भी इसकी कुछ potential energy रहेगी। और अगर हाइट को आप जीरो ले लें, ठीक है, तो जैसे कि इस पे जो हाइट है वो जीरो कब लिया जाएगा, इस पे जो हाइट है उस पे जीरो लेने के लिए ये जो मास है ये अर्थ के यहाँ पास आना चाहिए, सेंटर पे आना चाहिए, तभी इसकी जो वैल्यू है वो जीरो ली जा सकती है, ठीक है। तो देखिए ये इक्वेशन हमारा potential energy का, तो जो जी है जब तक ये जीरो नहीं होगा हमारा, अगर हाइट को हम जीरो लेते हैं तो देखिए ये वाला हाइट को हम अगर कांस्टेंट मान के चलें तब भी जो हाइट है वो कुछ भी ना लिया जाए तो हमारा खाली mg बनता है, जिसको हम वेट बोलते हैं। जैसे कि हम अर्थ पे खड़े हैं ऐसे, तो उसके कारण जो पोटेंशियल बन रहा है तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे h को जीरो नहीं लेना है, वन लीजिएगा अगर, ठीक है, कांस्टेंट टर्म लीजिएगा कि हाइट पे चेंज नहीं आ रहा है, तो जो वेट आएगा हमारा, वेट का फॉर्मूला क्या बनता है, mg, यही बनता है, ठीक है। अब g का ही खेल है इसमें मेन, अगर सेंटर पे चले जाएं तब g जीरो हो जाता है, तब जीरो जी हो गया अगर, तो जो वैल्यू है potential energy की वो जीरो हो जाएगी कंप्लीटली। इसको समझिएगा आप, ठीक है। ऐसा मत करिएगा कि ऑब्जेक्ट सरफेस पे रखा हुआ है तो जो हम लोग इन आपका मोशन इन ए प्लेन में पढ़ते थे और लॉ ऑफ मोशन में पढ़ते थे उसको मत ले लीजिएगा, वो वैल्यू आपकी थोड़ी सी अलग आती है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे हम क्या करते थे, ऑब्जेक्ट को ऊपर ऐसे रखते थे और जो रेफरेंस पॉइंट होता था उसको हम यहाँ पास में जो जी की वैल्यू है उसको हम क्या करते थे, यहाँ पास में हाइट मान के इसको कांस्टेंट मान के चलते थे। जो एम जी एच वैल्यू है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे कांस्टेंट मान के चलते थे, मतलब उसकी वैल्यू को हम जीरो मान के चलते थे कि उस पर्टिकुलर पॉइंट पे उसकी कोई potential energy नहीं है, ठीक है, ऐसा हम मान के चलते थे उसको। पर उस टाइम पे भी उस पर वेट तो लग ही रहा था ना एम जी का, तो उस रेफरेंस एक मान के चलते थे कि इस पे अभी कोई एनर्जी नहीं है, ठीक है, सरफेस पे हम ऐसा मान के चलते थे। यहाँ हम ऐसा नहीं लेंगे क्योंकि हम ग्रेविटेशनल की बात कर रहे हैं, तो इसका आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो हमें पोटेंशियल भी पता चल चुका है और potential energy का फॉर्मूला भी है। देखिए थोड़ा सा ही चेंज है, सिर्फ ये, ये जो मास है ये इंक्रीज हो जाता है, तो potential energy में minus G M upon R आता है और पोटेंशियल में minus G M upon R आता है, ठीक है, बस थोड़ा सा चेंज है। तो बहुत लोग इसको फॉर्मूले को गलत कर देते हैं, तो थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। चलिए एक क्वेश्चन तो बनता है अब, तो एक क्वेश्चन कर लेते हैं इसके ऊपर में, ठीक है। तो नोट डाउन जल्दी से कर लीजिए इसको, ओके। तो क्वेश्चन को थोड़ा समझिएगा पहले, नॉर्मली तो क्वेश्चन आपको दे देता है ऐसी, पर उसको समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। मान लीजिए कि दिस इज आवर अर्थ और यहाँ पास में एक सिस्टम हमको बनाना है जो कि एक स्क्वायर फॉर्म में है। तो स्क्वायर फॉर्म में कैसे आएगा, उसके लिए क्या किया है कि ये तीन पॉ-, चार पॉइंट लिया गया है यहाँ पास में, ए बी सी और डी, ठीक है। अब क्या किया गया है, यहाँ से एक ऑब्जेक्ट उठाए और इसको यहाँ लेके आए, यहाँ से एक ऑब्जेक्ट उठाए, मान लीजिए कि यहाँ पास में एम मास का कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पास में भी एम मास का कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पास में भी एम मास का और यहाँ पास में भी एम मास का, ठीक है, ठीक है। यहाँ से उठाए और इसको यहाँ उठा के रख दिए, तो यहाँ पास में ए पॉइंट पे जो ऑब्जेक्ट है उसका मास को आप ए मान ली, एम मान लीजिएगा। यहाँ से भी उठा के लाए, यहाँ से भी उठा के लाए और यहाँ से भी उठा के लाए, एम एम एम, ठीक है। अब इसके कारण सभी पे कुछ ना कुछ पोटेंशियल है अभी यहाँ पास में, यहाँ पास में, यहाँ पास में, और ये एक सिस्टम बन जाता है। और ये सिस्टम का जो शेप है वो स्क्वायर शेप में है, ठीक है, ठीक है। अब ये जो डिस्टेंस हमको मिल रहा है, तो इसका जो डिस्टेंस है आप एल ले लीजिएगा, एल एल एल, सभी का जो डिस्टेंस है वो एल हो जाएगा यहाँ पास में, ठीक है। अब मास को समझिएगा आप थोड़ा सा। मान लीजिए कि ये ए है यहाँ पास में अकेला होता अगर, ठीक है, तो ये बी वाला जब इसके पास आया यहाँ पास में, तो इन दोनों के बीच में जो potential energy है वो कितनी बनेगी पहला, ठीक है। तो जो potential energy का फॉर्मूला क्या बनेगा हमारे पास में, इन दोनों के बीच में खाली, ठीक है। देखिए यू ऑफ ए बी अगर मैं लूं तो मेरी जो वैल्यू है वो कितनी निकल के आएगी, माइनस जी एम एम, ठीक है, दोनों का मास एम है इसलिए एम एम अपॉन डिस्टेंस कितना लाया जाएगा, एल लिया जाएगा, ठीक है। वैसे ही अगर मैं बी सी के लिए निकालूं तब भी सेम उतना ही आने वाला है, यू ऑफ बी सी या फिर यू ऑफ सी ए C D sorry D और D A, U of D A, सभी का जो फॉर्मूला है वो कितना निकल के आएगा, minus G M upon L minus G M M upon L, सभी का जो फॉर्मूला है वो सेम निकल के आने वाला है। अब क्वेश्चन में बोल रहा है कि जब सभी मासेस को लेके आए और जब वो एक स्क्वायर शेप बन जाए तो इसका टोटल potential energy कितना होगा, potential energy कितना लिया जाएगा, टोटल potential energy, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमको, तो देखिए इन सभी को आप ऐसे जोड़ दीजिएगा ये, तो इसके ऊपर में ये चार पोटेंशियल लगा रहे होंगे, सभी का पोटेंशियल निकालना। देखिए अब ऐसा नहीं करना है ना आपको कि ए वाला इसमें पोटेंशियल लगा रहा है तो यू ऑफ ए बी या फिर यू ऑफ बी ए ऐसे निकाल के लेके आना, ऐसा मत करिएगा, एक काफी है, ठीक है। तो जो टोटल पोटेंशियल आ रहा है हमारा वो कितना आएगा, अगर इसको लूंगा मैं तो यू ऑफ ए बी, फिर बी सी का लूंगा U of B C, U of C D और यू ऑफ डी ए। देखिए चारों के चारों आ गए, यहां से यहां का पोटेंशियल, यहां से यहां का, यहां से यहां का, यहां से यहां का। अब बचा हुआ है इससे क्रॉस में लगने वाला, तो बचेगा क्या, यू ऑफ ए सी ले लीजिएगा और एक ये वाला क्रॉस लेंगे हम लोग, तो यू ऑफ डी बी ले लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। तो किसी भी एक पॉइंट को आप मान के चलिए, इस पॉइंट को आप मान के चलते हैं, तो देखिए इस पॉइंट पे यहाँ का पोटेंशियल, यहाँ का पोटेंशियल सभी सेम है, तो कितने हैं टोटल, चार है, तो फोर यू ऑफ ए बी ले लीजिएगा, ठीक है। अब ये स्क्वायर होने के कारण इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस भी सेम है, और इसको आप कोई से भी एक ले लीजिएगा, तो बी डी ले लेते हैं क्योंकि एक इसका हमको ट्रायंगुलर फॉर्म मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये ए बी तो ले रहे हैं, अगर ये मिल जाएगा तो सिर्फ ये एक बचेगा, तो ट्रायंगल फॉर्म हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो बी डी ले लेते हैं, चलिए, तो ए सी और बी डी बराबर है, तो two of U of B D ले लीजिएगा, ठीक है, डी बी ले लीजिएगा या बी डी ले लीजिएगा, दोनों एक ही टाइम आएगा आपका, ठीक है। अब यू ऑफ ए बी कितना है हमारा, तो four U of A B आएगा minus G M M upon L plus two U of B D, B D इसका डिस्टेंस कितना होगा, यूजिंग द पाइथागोरस थ्योरम, ये एल है, ये एल है, तो इसकी वैल्यू आएगी L root two, L square L square under root के फॉर्म में, देखिए L square plus L square under root के फॉर्म में टू एल स्क्वायर वैल्यू आएगा एल रूट टू, ठीक है, ठीक। तो जो डिस्टेंस लिया जाएगा वो कितना लिया जाएगा, minus G M M upon L root two, यही आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, आएगा। अब जो वैल्यूज बाहर निकल रही है तो बाहर निकाल लीजिए, ठीक है। तो देखिए इसके पास टू है, जी है, इसमें से टू निकाल सकते हैं, एम एम है तो निकाल लीजिए, तो टू जी एम स्क्वायर है ना, तो एम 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 स्क्वायर बन जाता है यहाँ पास में, ठीक है। एल है, एल है तो एल को भी आप बाहर निकाल लीजिएगा, इसके बाद ये माइनस, इसके बाद ये माइनस, तो माइनस को आप बाहर निकाल लीजिएगा। अब इसके पास क्या बचा हुआ है, तो इसके पास माइनस बाहर निकाल चुके हैं तो सिर्फ टू बचा हुआ है। इसके बाद ये माइनस बाहर निकाल चुके हैं, टू भी निकाल चुके हैं, एल भी सब निकाल लिए हैं, सिर्फ बचा है वन अपॉन रूट टू, ठीक है, ठीक है। तो two G M square upon L, इसकी वैल्यू निकालेंगे तो two plus one upon root two की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, तो रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन फोर और वन अपॉन रूट टू की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट सेवन जीरो सेवन, ठीक है। अ, इसको करने की जरूरत नहीं पड़ती है, एक्चुअल में इसको काफ़ी इतने बार कर चुका हूँ मैं कि मुझे याद हो चुका है। आर एम एस वैल्यू, जब वोल्टेज का आर एम एस वैल्यू निकाला जाता है तो उस पर इसकी काफ़ी ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इसका वैल्यू मुझे याद है, ठीक है। तो zero point seven zero seven root two G M square upon L, two point seven zero seven multiply करिए, टू सेवन जो फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, वन ऊपर, टू जो जीरो वन, टू सेवन जो फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, वन ऊपर, टू जो फोर वन फाइव, तो five point four one four G M square upon L, this is our formula minus पे, ठीक है। ये होगा हमारा टोटल potential energy, ओके है, ठीक। अब बोल रहा है ये कि बताइए कि इसके सेंटर पे जो पोटेंशियल बनेगा इन सभी ऑब्जेक्ट के द्वारा, ये ओ पे, तो कितना बनेगा। बहुत ही सिंपल सा है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस, यहां से यहां तक का, यहां से यहां तक का, यहां से यहां तक का लीजिए, सभी को जोड़ दीजिए, आपका टोटल पोटेंशियल बन जाएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से, ठीक है। तो मैं इस जगह में आपको बना के दिखा देता हूँ, सिर्फ आपको ये जो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है ये मालूम होना चाहिए, बाकी काम खत्म है। फोर से प्लस कर दीजिएगा तो इसका आप कुछ भी, इसका जो डिस्टेंस है उसे कैसे निकाला जाएगा, देखिए इसको समझना बहुत सिंपल सा है। देखिए ये एक स्क्वायर फॉर्म है, ये एल है, ये एल है, ये एल रूट टू है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए यहां से अगर मैं इसको ऐसे ड्रॉ करूं तो ये एक एल्टीट्यूड है, परपेंडिकुलर है, जो कि इसको आधा आधे हिस्से में बांटेगा, ठीक है, स्क्वायर में ही ऐसा होगा। तो अगर ये बांटेगा तो ये 90 डिग्री हो जाएगा। तो देखिए यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो कैसे निकाला जाएगा उसको समझिएगा। तो जब ये इसको बांटेगा तो ये हिस्सा ये हिस्सा इस हिस्से के बराबर रहेगा, क्योंकि ये और ये बराबर है, ठीक है। तो L root two, L root two है, तो अगर मैं इसको डिवाइड बाई टू कर देता हूं तो मेरा डिस्टेंस निकल के आ जाएगा। तो L root two divide by two, तो रूट टू कैंसिल, टू रूट टू बन जाएगा, तो एल अपॉन रूट टू मिल जाएगा हमको। तो यहां से इसका डिस्टेंस जीरो से ओ से डी का distance L by root two है, यहां से यहां distance L by root two होगा, ये एल बाई रूट टू होगा ना, तो इसका यहाँ से डिस्टेंस भी क्या निकल जाएगा, एल बाई रूट टू निकल गया। अब क्या करना है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, सभी को प्लस कर दीजिए, पोटेंशियल आपका निकल के आ जाएगा। तो देखिए total potential, total potential at point O पे, तो ओ पे इसके द्वारा कितना पोटेंशियल बनेगा, इसके द्वारा, इसके द्वारा, इसके द्वारा, सभी का जो पोटेंशियल है उसका सम कर दीजिएगा आप, ठीक है। तो देखिए पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या निकल के आएगा, फॉर्मूला याद रखिएगा, ठीक है, minus G M upon L होता है, और पोटेंशियल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या निकल के आता है हमारे पास में, जो खाली पोटेंशियल होता है उसका फॉर्मूला होता है minus G M upon distance, जो भी हमारा डिस्टेंस होगा डिस्टेंस, ठीक है, स्मॉल एम हट जाता है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पास में भी वैसे ही करेंगे, एक दो तीन चार, तो हमारा आंसर आएगा four into minus G M, एक मास लीजिएगा क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का लेना है, इन दोनों के बीच का बात नहीं है, नहीं है, यहाँ कुछ भी नहीं है, तो मास सिर्फ इसका लिया जाएगा, इसलिए ये मास, डिस्टेंस कितना है एल बाई रूट टू, तो ये रूट टू ऊपर चला जाएगा, तो ये आएगा four root two G cap small m upon L. This is our answer, total potential energy of the system. किस पॉइंट पे लिया जाएगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे लिया जाएगा, ठीक है। इसका आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इसका पोटेंशियल जब ये यहाँ आएगा, इसका पोटेंशियल जब ये यहाँ आएगा, इसका पोटेंशियल जब यहाँ आएगा, इसका पोटेंशियल जब यहाँ यहाँ आएगा, ओके है, ठीक है। तो और भी काफी सारे क्वेश्चन आपके रेफरेंस बुक पे दिए होंगे, या आपके पास में कोई भी आप बुक यूज करते हैं तो ट्राई करिए, घर में नहीं बनेगा तो मेरे फेसबुक पे आप अपलोड पेज जो हमारा बना हुआ है उस पर आप अपलोड कर दीजिएगा, मैं उसे आपको सॉल्व करके बता दूंगा कि वो कैसे बनता है। पहले पर ट्राई जरूर करिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि बिना ट्राई कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर, थोड़ा सा समय दीजिए, कंसेप्ट को समझिए और ट्राई करके जरूर देखिए कि इसको मैंने खुद भी फील किया है। कभी कभार क्या होता है कि हम चाहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हमें आसानी से मिल जाए, मतलब हमको मेहनत ही ना करना पड़े और हमको बस हलवा मिल जाए तुरंत हम खा लें, ऐसा नहीं ना। प्रैक्टिस करिए, थोड़ा समय लगता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। समय जब लगेगा तो वो आपको बेनिफिट दे के ही जाएगा। मतलब कि जब क्वेश्चन पे, किसी भी क्वेश्चन पे आप जब अटक जाते हैं, समझ लीजिए ऐसा होता है कि वो अटके हुए हैं, सोचते हैं कि कोई भी आंसर बता दे बस मेरा काम हो जाए, तो दो चार लोग दोस्त लोग के पास में जाते हैं, तो क्या करना है आपको, मिली दोस्तों से आप अपने चीज़ों को शेयर करिए कि यहाँ पास में ऐसा दिक्कतें हो रही है, क्योंकि बोलते हैं ना कि ग्रुप स्टडी बहुत ही अच्छी स्टडी होती है, तो वो इसलिए होती है उस टाइम पे कि जो चीज़ें हमें नहीं समझ में आ रही उसका सोल्यूशन बहुत जल्दी मिल जाता है हमें।
अगर कहीं भी नहीं प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं हो पा रहा है तो कमेंट, मैं तो हूं ही, फिर तो फेसबुक पेज पे अपलोड करिए और मैं आपको आंसर जरूर बता दूंगा जल्द से जल्द, जितनी जल्दी हो सके मतलब, ठीक है। ओके, तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल से अगर आप तक नहीं जुड़े हैं तो जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे।